तो यहाँ पे सबसे पहले हमने पैन को रख दिया है। पैन में चार पाँच टेबल स्पून देसी घी डाल देंगे। आप चाहे तो दो तीन टेबल स्पून ही डालिएगा, क्योंकि इसमें घी का कोई काम नहीं है, लेकिन थोड़ा बाइंडिंग अच्छी हो जाती है तो इसलिए मैं डाल रही हूँ। तो टोटल मैंने तीन कप नारियल का बुरादा लिया है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, यानी अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम बना रहे हैं तो कम भी ले सकते हैं। तो बस घी में अच्छे से हम इसको कर देंगे मिक्स और इसको हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे ताकि इसमें थोड़ा सा क्रंच आ जाए। लेकिन फ्लेम को लो ही रखना है, हाई फ्लेम पे हमें बिल्कुल भी इसे नहीं सेकना है, नहीं तो ये इसका कलर चेंज हो जाएगा, ये ब्राउन कलर का हो जाएगा, जो ना देखने में अच्छा लगेगा ना ही खाने में अच्छा लगेगा। तो बस हल्की आंच में इसको हमने सौते कर लिया एक से दो मिनट के लिए। तो बस उसी कप से हम दो कप यहाँ पे दूध ऐड कर देंगे। तो एक कप मैंने ऐड कर दिया, दूसरा कप भी ऐड कर दिया है। मेज़रमेंट का आप ध्यान रखिएगा, तीन कप डेसिकेटेड कोकोनट, दो कप दूध। तो बस इसी स्टेज पे हम इसको जो है मिक्स कर देंगे दूध के साथ में। आप चाहें तो यहाँ पे तीन कप बुरादा, तीन कप दूध भी ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा पकाने में ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए मैंने दूध को एक कप कम कर दिया है। तो बस इसको चलाते ही रहेंगे। फ्लेम को यहाँ पे आप हाई थोड़ा सा कर सकते हैं, क्योंकि अच्छे से दूध हमारा गाढ़ा हो जाए। तो बस हमने इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं दूध अच्छे से सूख भी गया है। तो जब तक दूध ना सूख जाए तब तक आप इसको चलाते रहें। तो अब मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है दो कप चीनी। तो उसी कप से मैंने दो कप चीनी इसमें ऐड कर दी है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो बस चीनी को भी हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने फ्लेम को लो ही रखा है। तो बस जैसे जैसे हम चीनी को मिक्स करते जाएंगे, चीनी एकदम पतली होती जाएगी। तो चलाते हुए ही हम इसको मिक्स करते रहेंगे। चीनी डालने के बाद हमें छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। आप देख सकते हैं चीनी डालने के बाद ये कितना ज़्यादा पतला हो गया है। तो बस इसको लो मीडियम टू लो फ्लेम पे चलाते रहेंगे और जब तक चीनी भी अच्छे से ना सूख जाए तब तक कि हम इसको चलाते रहेंगे। तो बस अब हमारी चीनी परफेक्ट सूख गई है, आप देख सकते हैं। तो बस मैंने इसको थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी मैं चलाते हुए। अगर आप गर्म फ्लेम पे ही इसको बंद कर देंगे, चलाएंगे नहीं तो ये नीचे से ब्राउन हो जाएगा। तो नारियल की बर्फ़ी वाइट ही अच्छी लगती है। तो बस मैंने इसको चलाते हुए हल्का सा ठंडा कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने इसको प्लेट में जमा देंगे। कोई भी दिक्कत नहीं आती है, नारियल वैसे ही जम जाता है, तो ये बहुत ही आसानी से बढ़िया से जम जाएगा। तो मैं आपको दिखाने के लिए प्लेट में ही जमा रही हूँ, क्योंकि हर किसी के पास केक टिन नहीं होती है। तो बस मैं आपको बता देती हूँ कि इस तरीके से हम इसको डाल देंगे और इसको फैला लेंगे, इवनली चारों तरफ से फैला लेंगे और उसको स्क्वायर शेप दे देंगे। आप देख सकते हैं जो मैं जैसे स्क्वायर शेप दे रही हूँ, स्क्वायर शेप देने से हमारी बर्फ़ी जो है अच्छे से कट जाती है, कोई भी इसका एजिस बर्बाद नहीं होते हैं। मेरे पास केक टीन थी, लेकिन फिर भी किसी के पास केक टीन ना हो तो मैं उसी लिए बता रही हूँ प्लेट में इसको जमा के। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको दो तीन घंटे के लिए नॉर्मल ही रख दिया था। ये बहुत ही परफेक्टली जम गई है। आप देख सकते हैं मेरे पलटने से भी ये बिल्कुल भी गिर नहीं रही है। इससे ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी परफेक्ट हमारी नारियल की बर्फ़ी बन के तैयार हुई है। आप अगर जल्दी करते हैं तो फिर आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं, यानी अगर आपको जल्दी हो तो बस आप इसको फ्रिज में रख दें, ये अच्छे से सेट हो जाएगी। तो बस अपने मन चाहे पीसेस में इसको कट कर लीजिए। मैं इसको नॉर्मल स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। आप चाहे तो डायमंड या फिर जैसे मिल्क केक आता है ना लंबा लंबा रेक्टेंगल में, वैसे भी कट कर सकते। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा पीस अच्छे से जम के तैयार हो गया है। देख लीजिए आप कितना परफेक्टली जमा हुआ है, बिल्कुल भी ये ढीला ढीला सा नहीं है। जैसे हम बर्फ़ियाँ बनाते हैं तो वो अच्छे से सेट नहीं होती हैं, लेकिन नारियल की बर्फ़ी में हमें ये समस्या कभी भी नहीं आएगी अगर आप इस तरीके से बनाएंगे। तो लीजिए हमारी coconut berfi बनके बिल्कुल भी तैयार हो गई है। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपकी भी कोकोनट की बर्फ़ी बहुत ही ज़्यादा यमी और डिलीशियस बन के तैयार होगी। तो मैं आपको जो कॉर्नर थोड़ा सा बचा था तो मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना बढ़िया ये अच्छे से टूट रहा है, बिल्कुल मुंह में रखते ही घुल जाने वाला। तो recipe अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट recipe में।